बॉलिवुड में एक से बढ़कर एक अबनेत्रिया हैं और अब तो देशी नहीं विदेशों में भी भैरती अबनेत्रियों का लोहा माना जाने लगा है इस काम में सबसे पहले नाम आता है प्रियांका चोपडा का जिन्होंने हॉलिवॡ में धमाल मचा रखा है लेकिन दोस्तों आपको आज हम प्रियांका चोपडा से जुड़ी एक ऐसी बात बताने वाले हैं जिसके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे कि इतनी बड़ी स्टार और ऐसा काम जिसके बारे में अपने कभी सोचा नहीं होगा जियां दोस्तों तो आखर कौन सी है वो बात जानने के लिए वीडियो को लाइक जरूर करें बॉलिवॡ को अपने आक्टिंग का दिवाना बनाने के बाद प्रियांका चोपडा हॉलिवॡ में भी अपना जलवा दिखा रही है इनकी गिंती टॉप की आक्ट्रसेज में होने लगी है प्रियांका चोपडा एक इंटरनाशनल स्टार बन चुकी है बॉलिवॡ के बैद वो हॉलिवॡ की सबसे अधिक कमाई करने वाली आक्ट्रसेज में से एक है यहां तक कि देशी गर्ल के नाम से मशूर प्रियांका चोपडा ने निव यॉक में एक घर भी खरीद लिया है और अब वो वहीं रहती है वो अब भरत से ज्यादा समय विदेश में गुजारती है कहा जा सकता है कि पचले कुछ सालों में प्रियांका ने नाम और दौलत दोनों खूब कमाए है प्रियांका की ब्रैंड वैल्यो और फीस दोनों काफी बढ़ गई है इसी बीच एक डांस परफॉर्मेंस के लिए प्रियांका चोपडा ने 5 करोड मांगे है जिससे सुनकर शो मेकर्स भी हैरान रह गए प्रियांका की पहली हॉलिवूड फिल्म बेवॉच थी अब वो हॉलिवूड में अपना करियर बना चुकी है और उनके पैस फिलहाल कई प्रोजेक्ट्स है इसलिए प्रियांका की ब्रांड वैल्यो काफी बढ़ गई है लेकिन देसी गर्ल प्रियांका चोपडा उस वक्त अचानक सुर्खियों में आ गई थी जब एक डांस परफॉर्मेंस के लिए प्रियांका चोपडा ने 5 करोड मांगे दरसली किसे फिल्म या फिर टीवी सीरियल के लिए उनके फीस नहीं थी बलकि ये तो एक डांस परफॉर्मेंस के लिए मांगी गई राकम थी एक डांस परफॉर्मेंस के लिए प्रियांका ने 5 करोड की डिमांड रख दी इसी बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि प्रियंका इन दिनों इंटरनाशनल स्टार बन चुकी है लेकिन प्रियंका ने पनी फीस इतनी बढ़ा दी है कि हर कोई उन्हें अपने शो में नहीं बुला पा रहा है प्रियंका को लगातार ट्रोल किया जा रहा था लेकिन उसको लेकर प्रियंका चोपड़ा ने अपनी और से कोई भी बात नहीं गई लेकिन मौका जरूर आया उनका करारा जवाब सुने का जब वो एक इवेंट पर पहुँची और उनसे इस मुद्दे के बारे में पूछा गया कि क्या ये सच है या फिर नहीं हिरोईन अगर ये सब चीज कर रहे है ये तो गलत है उनका तो रुत्बा बड़ा हो रहा है बड़ी ही वो चलाग बन रही है उन्होंने आगे कहा कि मैं आपको बता दू मुझे पैसे से कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन जो मैं काम कर रही हूँ उस काम के लिए मुझे जो और दोस्तों प्रियंका चोप्रा साफ तरीके से कहती भी नजर आई कि बॉलिवर्ड इंडस्ट्री में लड़कों को ही हीरो को ही तवज्जो दी जाती है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मेरी गाड़ी और मेरे बैंक बैलेंस में कितने जीरो लग रहे हैं लेकिन हा तो दोस्तों आपको क्या लगता है प्रियंका चोप्रा का पांच मिनट का पफॉर्मेंस के लिए 5 करोड मांगना सही है या गलत हमें कॉमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर कॉमेंट करें और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और अपने दो